नमस्कार, जय श्री कृष्णा।
नमस्ते सर।
नमस्ते नमस्ते तपन, नमस्ते अरुण जी, नमस्ते जी। ये कहाँ रह गए अजय मित्तल, विजय कपूर, शिवा, ये कहीं आए नहीं, अब तक पहुंचे नहीं ये लोग। कुछ आ, आज कुछ वो पता नहीं, कुछ गलती से वो इंट्रोडक्शन मीट डल गया था ना,
हाँ हाँ, कोई नहीं, वो तो ठीक है।
लेकिन मैंने बाद में ठीक करके भेज दिया था कि न्यूमरोलॉजी क्लास है। चलो तो हम लोग तो शुरू करते हैं फिर,
हाँ जी।
रिकॉर्डिंग बाकी लोगों में पहुंच जाएगी। तो <clears throat> पहले मैं एक मिनट जरा शेयर कर लेता हूँ स्क्रीन।
था मैंने। नमस्कार जी। सर नमस्कार।
नमस्कार, जरा म्यूट रख, नमस्कार, म्यूट रखिएगा आप लोग सब जरा ना, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा मैं वैसे पढ़ाऊंगा आपको, तो बीच में म्यूट रखिएगा। जब मैं क्वेश्चन पूछने को कहूंगा आपसे तब आप क्वेश्चन पूछिएगा। अच्छा देखिए, न्यूमरोलॉजी से आप लोगों को कितना कुछ समझ में आता है? मतलब आप लोगों ने किसी ने भी न्यूमरोलॉजी के बारे में थोड़ा बहुत भी पढ़ा है?
इतना नहीं सर।
आ, थोड़ा बहुत आइडिया है नंबर का, जैसे बताते हैं ना। और अरुण जी, आपने कुछ थोड़ा कभी देखा है नंबर के बारे में कहीं कुछ यूट्यूब में कहीं थोड़ा बहुत? चलिए मैं बताता हूँ आपको। देखिए, नंबर का इंसान के ऊपर बड़ा इफेक्ट होता है, ये बात तो आप मानेंगे कि नंबर्स का इंसान के ऊपर बहुत इफेक्ट होता है। आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आप किसी खास डेट ऑफ बर्थ को पैदा हुए हैं, इसका मतलब ये है कि आप एक पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ पे पैदा हुए हैं, तो आपका एक पर्टिकुलर नंबर है। तो नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरी आवाज आपको आ रही है ना सब लोगों को? हम्म। वैदिक ज्योतिष में हम लोग पढ़ते हैं बारह राशि के बारे में, बारह भावों के बारे में, नौ ग्रहों के बारे में, सत्ताईस नक्षत्र के भावों में। तो वहां पर भी नंबर का इस्तेमाल होता है।
हर इंसान की एक पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ होती है, तो इसका मतलब नंबर का रोल काफी है। जब वैदिक astrology में भी बारह राशियां, बारह भाव, नौ प्लैनेट और सत्ताईस नक्षत्र हैं, तो वहां पर भी नंबर का रोल वो काफी है। तो नंबर का रोल बहुत जबरदस्त होता है। नंबर एक वाइब्रेशंस लेके आते हैं, और नंबर अभी से नहीं, नंबर के बारे में 500 बीसी यानी 500 बिफोर क्राइस्ट से पहले भी चीजें थी और डॉक्यूमेंटेड थी न्यूमरोलॉजी की। ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई नया सब्जेक्ट है या अभी आया है, बहुत पुराना सब्जेक्ट है। आपने कीरो के बारे में सुना होगा, न्यूमरोलॉजिस्ट रहे हैं बहुत बड़े, उन्होंने काफी विद्या यहाँ पे आके हमारे ऋषि मुनियों से सीखी थी। उन्होंने भी किताब लिखी अंग ज्योतिष के ऊपर। बहुत ही ओल्ड और बहुत ही डॉक्यूमेंटेड है, 500 बीसी से डॉक्यूमेंटेड है ये। सबसे पहले एक डेवलप हुआ था ये, पाइथागोरस ने डेवलप किया था इसको, पाइथागोरियन न्यूमरोलॉजी के नाम से। लेकिन इसमें एक खास बात थी, ये थी, खास बात क्या थी, इसके अंदर एक कमी थी। कमी इसमें ये थी कि एक तो इसको वो लोग डॉक्यूमेंटेड नहीं होने देते थे। भाई आप केवल बोलते थे और बोलते थे, बस सुनो, लिखना नहीं है आपको, नोट नहीं करना है। तो पाइथागोरन न्यूमरोलॉजी के अंदर ये बड़ी प्रॉब्लम थी कि वो डॉक्यूमेंट नहीं कर सकते थे, उनको सिर्फ आपको सुनना होता था और सुन सुना के जो आपको याद रहा वो याद रहा। दूसरी बात, उससे केवल इंसान के बिहेवियर का, उसकी पर्सनैलिटी का, उसकी करेक्टरिस्टिक का मालूम चलता था, उससे ओवरऑल प्रेडिक्शन नहीं हो पाती थी। ये एक उसके अंदर कमी थी पाइथागोरन जो न्यूमरोलॉजी थी। उसके बाद डेवलपमेंट में आया लोशु ग्रिड। लोशु ग्रिड के बारे में आप लोगों ने बहुत सुना होगा, यूट्यूब पे आप देखते भी हैं, और इसके ऊपर कई सारी यूट्यूब में वीडियो बनी हुई हैं लोशु ग्रिड के ऊपर, और बड़ा लोगों ने उसके ऊपर व्यूज भी हैं, लाइक्स भी हैं, सब कुछ है, तो बहुत बातें करते हैं। लोशु ग्रिड कुछ और नहीं, चाइना ने हमारे लक्ष्मी यंत्र से लिया है। जो हमारा लक्ष्मी यंत्र है, अगर उसको आप देखो तो वो लोशु ग्रिड है। और ग्रिड सिस्टम जो है लोशु ग्रिड, इससे भी हम केवल बिहेवियर का, पर्सनैलिटी का, करेक्टरिस्टिक का पता लगा सकते हैं। कब वो इंसान प्रॉपर्टी खरीदेगा, कब इंसान की नौकरी लगेगी, कब इंसान पे आ, केस होगा, कब इंसान केस जीतेगा, ये बातें इन चीजों से नहीं मालूम चलती, ना लोशु ग्रिड से, ना पाइथागोरन न्यूमरोलॉजी से। लोशु ग्रिड और पाइथागोरन न्यूमरोलॉजी दोनों सिर्फ इंसान के बिहेवियर को प्रेडिक्ट करने के लिए होते हैं कि इंसान की बिहेवियर कैसा है, उसकी आदतें कैसी हैं, वो खुद कैसा है, उसके बारे में तो ये बता देते हैं। इन सबसे ऊपर जो है, जो सबसे प्राचीन है, वो है वैदिक astrology. सबसे प्राचीन वैदिक astrology है। वैदिक astrology में आप केवल इंसान का बिहेवियर, उसकी पर्सनैलिटी, उसके ट्रेट्स ही नहीं, बल्कि उससे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कब इसकी जिंदगी में सुख आने वाला है, कब इसकी जिंदगी में दुख आने वाला है, कब ये आदमी ट्रेवल करने वाला है, कब ये ट्रेवल नहीं करने वाला है, कब इसको प्रॉपर्टी मिलने वाली है, कब इसको जॉब मिलने वाला है, कब इसका फाइनेंस इंक्रीज होने वाला है। मतलब विवाह और चाइल्ड दो चीज को छोड़ के, विवाह और चाइल्ड, मैरिज कब होगी और चाइल्ड कब होगा, ये दो चीज छोड़ के ऐसी कोई चीज नहीं जो न्यूमरोलॉजी ना बता दे, प्रेडिक्ट कर दे। अभी विवाह पे और चाइल्ड पे रिसर्च चल रही है बहुत। आशा करते हैं कि जब तक हम लोग पढ़ाएंगे या आने वाले कुछ समय में वो रिसर्च भी आ जाए, आएगी तो हम आप तक बिल्कुल पहुंचाएंगे, उसको रिसर्च को बिल्कुल पहुंचा देंगे। लेकिन अभी फिलहाल ये सोच चलिए कि विवाह और चाइल्ड को छोड़ के बाकी सब चीजें, प्रॉपर्टी है, लड़ाई झगड़े हैं, फाइनेंस है, जॉब है, ये सब चीजों का मालूम चलता है प्रेडिक्शन के थ्रू। और इसके अंदर भी जैसे वैदिक astrology में होता है, विंशोत्तरी दशा, अंतरदशा, इनका प्रयोग होता है। दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, इनका प्रयोग होता है। ये लोशु ग्रिड में नहीं होता, पाइथागोरन न्यूमरोलॉजी में नहीं होता, क्योंकि प्रेडिक्शन है ही नहीं उसके अंदर। प्रेडिक्शन केवल वैदिक astrology में है। और इसको चाल्डियन न्यूमरोलॉजी भी कहा जाता है। तो जो बिहेवियर चेक करती है, प्रेडिक्शन दे, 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 प्रेडिक्शन भी देती है। नंबर का बहुत इफेक्ट होता है, आपका नाम बहुत इफेक्ट डालता है। आपने बहुत पिक्चरों में हीरो देखे होंगे जिन्होंने अपना नाम चेंज कर रखा है और नाम के अंदर कोई ना कोई वर्ड लगवा रखा है। जैसे ऋतिक रोशन, उसने एच लगवाया हुआ है पहले, आप जानते हैं बहुत अच्छा कलाकार है राजकुमार राव, उसका असली नाम है राजकुमार यादव। आयुष्मान खुराना के नाम में भी मेरे ख्याल से डबल के लगा हुआ है शायद। तो आप बहुत सेलिब्रिटीज, बहुत लोगों के साथ देखेंगे जहां पे कि नाम चेंज करा लिया है उन्होंने, क्योंकि नाम चेंज कराते ही उनका ऑरा चेंज हो जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। नंबर चेंज हो जाता है और नंबर चेंज होने से ऑरा चेंज इंसान का होता है और ऑरा चेंज होने से इंसान अपने जीवन में तरक्की करता है। ये बड़ी अपने आप में एक विद्या है। लोग मार्केट में इसके ऊपर बहुत पैसे लेते हैं। मैंने देखा है कि बीस-बीस हजार रुपये, तीस-तीस हजार रुपये लोग नाम चेंज कराने का देते हैं। इतना मतलब इसका डिमांड रहती है नाम चेंज कराने के लिए कि भाई हमें क्या नाम रखना है, या हमारा नाम है, हमें बिजनेस सूट नहीं कर रहा तो क्या नाम हम कर दें बिजनेस का, क्या इसमें एक्स्ट्रा इंक्रीज कर दें कि हमारे लिए ये अच्छा हो जाए। वो सब चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा धीरे धीरे। कोर्स अच्छा है, बहुत अच्छा है। वैदिक astrology के साथ आप न्यूमरोलॉजी कर लेंगे तो आप एक परफेक्ट ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। इसमें थोड़ा सा टैरो कार्ड का भी आता है रोल, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो टैरो कार्ड से भी देखी जाती हैं, लेकिन न्यूमरोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। वैदिक astrology में कई जगह कई बार कुछ प्रेडिक्शन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, उसके लिए बहुत मेहनत लगानी पड़ती है, लेकिन न्यूमरोलॉजी के थ्रू वो बहुत जल्दी पकड़ में आ जाती है चीज। डाइवोर्स कब होगा, झगड़ा कब होगा, तलाक के योग हैं या नहीं है, ये सब चीजें बहुत जल्दी पकड़ में आते हैं। बस केवल एक मैरिज कब होगी और चाइल्ड बर्थ, इन दो को छोड़ के बाकी हर चीज आप देख सकते हैं। न्यूमरोलॉजी में तीन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, root number, destiny number, cardinal number. ये तीन चीज याद रखिए। रूट नंबर को हम लोग बोल देते हैं बेसिक नंबर, कई जगह ये बोला जाता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। यूट्यूब पे कुछ वैदिक astrology के एक दो लेक्चर पढ़े हुए देखे हैं मैंने, वहां पे वो लोग बेसिक नंबर इस्तेमाल कर देते हैं या मूलांक बोल देते हैं उसको हिंदी में कि ये मूलांक है, और डेस्टिनी नंबर को भाग्यांक बोल देते हैं। लेकिन हम जो नंबर इस्तेमाल करेंगे या हम जो नॉमेनक्लेचर इस्तेमाल करेंगे वो हम करेंगे बेसिक नंबर, डेस्टिनी नंबर और कार्डिनल नंबर। तीन तरह के नंबर का हम लोग नॉमेनक्लेचर रखेंगे। ये तीन नंबर क्या होते हैं, बस ये तीन नंबर आपने समझने हैं। बेसिक नंबर क्या है, डेस्टिनी नंबर क्या है और कार्डिनल नंबर क्या है। ये तीन नंबर आप समझ गए तो हमारे लिए न्यूमरोलॉजी समझनी आगे बहुत आसान हो जाएगी। इसी पे सारा खेल है कंप्लीट। तो ये तीन नंबर हम लोग समझने की कोशिश करेंगे इसके अंदर। कोई जानता है बेसिक नंबर क्या होता है? किसी ने कभी सुना हो, कुछ पढ़ा हो, बता हो, रूट नंबर या बेसिक नंबर क्या होता है?
सर डेट ऑफ बर्थ का सम, जैसे जी वन है, उसको मूलांक मतलब बेसिक नंबर उसी को बोलते हैं।
हम्म, हाँ
डेट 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 का।
जी, बिल्कुल ठीक है।
अ- जैसे ट्वेल्व है तो one plus two equal to three, that is basic number.
हाँ हाँ, तो बेसिक नंबर हमारा होता है, डेस्टिनी नंबर हमारा होता है, कार्डिनल नंबर हमारा होता है। तो हम इन तीनों नंबर को कैसे निकालते हैं, क्योंकि इन नंबर्स का उपयोग होता है। इन नंबर्स का उपयोग कहाँ होता है? इन नंबर्स का उपयोग होता है ग्रिड बनाने में। अभी हम लोग पढ़ेंगे ग्रिड, वैदिक ग्रिड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिससे इंसान की प्रकृति एकदम मालूम चल जाती है, कैसा नेचर है इसकी, कैसा ये इंसान है, कितना ये इमोशनल है, कितना ये प्रैक्टिकल है, कितना ये मटेरियलिस्टिक है, ये सब बात मालूम चल जाती है। तो ग्रिड बनाने में इन तीन नंबर का इस्तेमाल होता है, आपका बेसिक नंबर, आपका डेस्टिनी नंबर और आपका कार्डिनल नंबर। इसके अलावा जो आपका बेसिक नंबर होता है, आपकी करेक्टरिस्टिक उस नंबर के हिसाब से होती है। अगर आपका बेसिक नंबर वन है तो आपकी करेक्टरिस्टिक कुछ दूसरी होगी, आपका बेसिक नंबर टू है तो आपकी करेक्टरिस्टिक दूसरी होगी, तीन है तो अलग होंगी, चार है तो अलग होंगी। तो ये तो होता है बेसिक नंबर। डेस्टिनी नंबर का भी सिस्टम है, ये भी आता है। हो सकता है कि किसी आदमी का बेसिक नंबर कुछ हो और डेस्टिनी नंबर कुछ हो। मान लो किसी आदमी का बेसिक नंबर एक आता है और डेस्टिनी नंबर उसका पांच आता है, तो आप कहेंगे भाई मैं क्या करेक्टरिस्टिक बताऊं इसकी। अब जैसे हम लोग वैदिक astrology में पढ़ते थे कि लगन और राशि, हम कहते थे भाई कर्क लगन वाले का ये क्वालिटीज होती हैं, या कर्क राशि वाले की ये क्वालिटीज होती हैं जिसका चंद्रमा उस राशि में बैठा हो, हम यही बोलते थे उसके अंदर भी। तो सेम सिस्टम ये है। डेस्टिनी नंबर जो होती है, that is basically your journey from basic to destiny. मतलब कहने का ये है, डेस्टिनी नंबर तो ऐसा होता है जो लोग आपको फील करते हैं, और बेसिक नंबर वो होता है जो आप हो।
डेस्टिनी नंबर आपका परसेप्शन है समाज के अंदर, सोसाइटी में। मतलब वैसा आपको बनना भी चाहिए, वैसा आप बनना चाहते हैं, इसलिए आप एक्टिंग करते हैं समाज में। भाई बहुत से लोग होते हैं, इन्हें गुस्सा आता है बहुत ज्यादा, लेकिन समाज में जब वो रहते हैं, या बहुत से सेलिब्रिटीज हैं, हीरो हीरोइन हैं, एक्टर्स हैं, जो आदत के बिल्कुल अच्छे नहीं हैं, लेकिन जब वो पिक्चरों में रोल करते हैं या जब कहीं वो किसी मीटिंग में या किसी कॉन्फ्रेंस में या कहीं आते हैं तो बड़ी अच्छी बातें करते हैं, बड़ी मोटिवेशनल टॉक देते हैं, तो लगता है कि यार ये तो बहुत अच्छे इंसान है, चाहे उनके अंदर कितनी भी बुरी आदतें क्यों ना हो। तो कहने का मतलब यह है कि बेसिक नंबर तो वो है जो आपकी क्वालिटी है, और डेस्टिनी नंबर वो है जो आप लोगों को दिखाई देते हो, जैसा आप दिखते हो लोगों को, या आप जो बनना चाहते हो बेसिकली उस तरह के। और तीसरा नंबर है कार्डिनल नंबर। कार्डिनल नंबर का तो इस्तेमाल केवल ग्रिड बनाने में होता है और कोई इस्तेमाल नहीं होता। वो तीनों मैं आपको बताऊंगा। ये न्यूमरोलॉजी का तो उसमें आप देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे नौ नंबर का खेल है सारा, एक से लेके नौ, जीरो को यहां कंसीडर नहीं करते। एक नंबर सूर्य को दिखाता है, दो नंबर चंद्रमा को दिखाता है, तीन नंबर जुपिटर को दिखाता है, चार नंबर राहु को दिखाता है, पांच नंबर मरकरी को दिखाता है, छह नंबर शुक्र को दिखाता है, सात नंबर केतु को दिखाता है, आठ नंबर शनि और नौ नंबर मंगल। ये टोटल नौ नंबर हैं, नौ ग्रहों को दिखाते हैं। जो नंबर एक वाला होगा उसके अंदर सूर्य जैसे गुण होंगे, जो नंबर दो वाला होगा उसमें चंद्रमा जैसे गुण होंगे, जो नंबर तीन वाला होगा उसमें बृहस्पति जैसे गुण होंगे, जो नंबर चार वाला होगा उसमें राहु जैसे गुण होंगे। आपको समझने में ज्यादा देर नहीं लगेगी क्योंकि आपने वैदिक astrology पढ़ी है और आप जानते हैं सूर्य क्या है, चंद्रमा क्या है, मंगल क्या है, बुध क्या है, राहु क्या है, केतु क्या है, ये आप थोड़ा बहुत जानते हैं। तो वो थोड़ी बहुत नॉलेज भी आपके बहुत काम आएगी यहाँ पे बताने के लिए। तो हर नंबर को एक प्लेनेट दिया गया है। एक से नौ नंबर का इस्तेमाल होता है न्यूमरोलॉजी में।
और उन नौ के नौ नंबर को एक ग्रह असाइन किया हुआ है कि ये उसका स्वामी है। किसी का नंबर छह है तो वो वीनस वाले गुण उसके अंदर होंगे। छह नंबर क्या बेसिकली, ये नंबर क्या है? नंबर छह ये बेसिक नंबर भी हो सकता है, डेस्टिनी नंबर भी हो सकता है, बेसिक नंबर भी हो सकता है, डेस्टिनी नंबर भी हो सकता है। बेसिक नंबर क्या होता है और डेस्टिनी नंबर क्या होता है ये हम आपको अभी जिक्र करेंगे आपसे आगे स्लाइड्स में। आप इतना समझिए कि जिनका नंबर एक है उनका स्वामी सूर्य है, उनमें सूर्य जैसी क्वालिटी होती है। जिनका तीन है जुपिटर है, चार है राहु है, पांच है मरकरी जैसी क्वालिटी होंगी, छह है वीनस जैसी, सात है तो केतु जैसी, आठ है तो शनि जैसी और नौ है तो मंगल जैसी क्वालिटी उसके अंदर होंगी। बहुत सिंपल है बेसिक नंबर निकालना। यहाँ रूट नंबर लिखा हुआ है तो रूट नंबर और बेसिक नंबर दोनों एक ही चीजें हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा। रूट नंबर का भी नाम देते हैं, बेसिक नंबर का भी नाम देते हैं। मान लो किसी की डेट ऑफ बर्थ दस बारह उन्नीस सौ चौसठ है, तो उसका रूट नंबर जो होगा वो डेट उठा लीजिए आप खाली, और डेट को सिंगल डिजिट में चेंज कर लीजिए, वन प्लस जीरो वन हो गया, तो उसका जो रूट नंबर होगा वो वन होगा। रूट नंबर ऐसे निकालते हैं कि जो डेट आपकी है उसको सिंगल डिजिट में चेंज कर लीजिए, वो आपका रूट नंबर होता है। जैसे मैं आपको कुछ थोड़ा सा एग्जाम्पल भी दे देता हूं। तपन, तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ क्या है?
Sir tenth March nineteen seventy eight.
तो तुम्हारा रूट नंबर क्या हुआ? बेसिक नंबर
One.
वन हुआ। गुड, क्योंकि वन प्लस जीरो वन हो गया, ये आपका रूट नंबर हुआ।
हाँ जी। हाँ जी।
ठीक, तो रूट नंबर निकालने का तरीका तो समझ गए कि जो डेट होती है उस डेट का आपको सिंगल डिजिट में चेंज करना है। अगर किसी की डेट यहाँ पे पंद्रह अप्रैल है उन्नीस सौ साठ है, तो अब पंद्रह का पंद्रह है, पंद्रह पांच और एक छः, तो छः छः आपका बेसिक नंबर बन गया। इस तरीके से आपको बेसिक नंबर कैलकुलेट करना है या अपना रूट नंबर कैलकुलेट करना है, बहुत सिंपल है।
हाँ जी।
अब दूसरा आता है डेस्टिनी नंबर।
वो दो है मेरा।
हाँ, वो कैसे निकालते हैं बताओ?
मतलब total ten plus three plus nineteen plus nineteen seventy eight.
हाँ, इसको पूरा टोटल कर लेंगे।
मतलब इस टोटल आता है मेरा इलेवन।
One plus zero plus three plus one plus nine plus seven plus eight,
हाँ। हाँ,
एक तीन चार एक पाँच नौ चौदह सात इक्कीस और आठ उनतीस हो गया, ट्वेंटी नाइन।
ये ग्यारह आता है।
ट्वेंटी नाइन को सिंगल डिजिट में कन्वर्ट नहीं करेंगे अभी, पहले नौ दो ग्यारह कर लेंगे और ग्यारह को सिंगल डिजिट में कर लेंगे, दो कर लेंगे।
हम्म, दो आता है, राइट।
ठीक है, ये समझ आया अरुण जी आपको?
सर आया सर।
अच्छा, कोई और डेट ऑफ बर्थ बताइए अपनी। अरुण जी आप बताइए डेट ऑफ बर्थ अपनी, बोलिए आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? बोलिए अरुण कुमार शर्मा जी, अनम्यूट कर लीजिए।
One three nineteen sixty nine.
Zero one March
हाँ जीरो थ्री, हाँ जी, नाइनटीन सिक्सटी नाइन।
nineteen sixty nine.
वो अरुण मेरा और आपका सेम है फिर तो।
हाँ जी, हाँ जी,
<laughs>
अच्छा, दोनों दोनों की डेट ऑफ बर्थ यही है क्या?
ओके।
हाँ टेन।
नहीं, मेरी मेरे ईयर ईयर अलग है, डेट ऑफ बर्थ तो वही है।
अच्छा अच्छा अच्छा, डेट ऑफ बर्थ वही है।
फर्स्ट मार्च ही है, उसका ही फर्स्ट मार्च है।
हाँ, तो मनीषा जी इसका रूट नंबर क्या होगा?
सर वन।
वन। और डेस्टिनी नंबर कितना होगा इसका?
सर एक सेकंड ऐड करके बताती हूँ।
हाँ ऐड करिए,
इसका भी दो है सर, दो है।
One plus three four.
करो करो,
One plus sir बता दिया उन्होंने।
टू है सर, टू।
हाँ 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 करिए। नहीं नहीं, आप आप भी करके देखिए ना,
अच्छा।
क्या पता तपन ने ऐसी तुक्का मार दिया हो।
सर इलेवन प्लस इलेवन है, one plus one two.
One plus one two, तो डेस्टिनी इसका टू आ गया। ठीक है, ये दूसरा नंबर हो गया। कार्डिनल नंबर, ये क्या चीज है भला है? इनकी डेट है फर्स्ट मार्च, तो ये जीरो वन जो है that is the cardinal number, यानी रूट नंबर जो होगा कार्डिनल नंबर हो गया। यहाँ पे जीरो नहीं आता इसके अंदर, इसमें इतना फर्क होता है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दूं, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन, यहाँ पर डेट है पंद्रह अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी, तो यहाँ पे कार्डिनल नंबर है फिफ्टीन और यहाँ पे कार्डिनल नंबर है वन। कार्डिनल नंबर को आप सिंगल डिजिट में नहीं लाते, अगर वो सिंगल डिजिट में है फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, अदरवाइज इसको नहीं लाते।
इतना फर्क होता है। लेकिन जहां पे जीरो लगा हो उसको फिर सिंगल लेना पड़ेगा आपको। बीस लिखा हुआ है किसी का, किसी की डेट ऑफ बर्थ मान लिया लिखी है बीस तारीख, बीस अगस्त नाइनटीन एटी, ये डेट ऑफ बर्थ है, तो उस केस में इसका रूट नंबर भी दो हो गया और कार्डिनल नंबर भी दो हो गया, क्योंकि जीरो को हम कंसिडर नहीं करते। किसी की डेट ऑफ बर्थ है इक्कीस अगस्त, इस केस में रूट नंबर कितना हुआ तपन?
थ्री।
थ्री, और कार्डिनल नंबर कितना हुआ?
Twenty one.
Twenty one, Twenty one.
Twenty one.
ठीक है, ये हमारे नंबर हैं तीन। ये समझ में आ गए आपको अरुण जी?
हाँ जी, आ गए।
क्लियर?
Yes clear sir.
अच्छा, Manisha ji clear है सारा?
हाँ जी सर।
हम्म, ये दो तीन चीजें शुरू में याद रखिएगा, उसके बाद तो फिर आपको एकदम, अ, मालूम सही चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये हमारे डेट ऑफ बर्थ के बारे में था जो हमने बताया आपको। तीन नंबर हमारे कैलकुलेट होते हैं, हमारा रूट नंबर या बेसिक नंबर बोलते हैं जिसको, हमारा डेस्टिनी नंबर और हमारा कार्डिनल नंबर। कार्डिनल नंबर और रूट नंबर जब बराबर हो जाते हैं, जब कार्डिनल नंबर आपका दस हो, बीस हो, तीस हो, तो कार्डिनल नंबर और रूट नंबर आपके बराबर हो गए, क्योंकि जीरो को हम काउंट नहीं करते। या सिंगल डिजिट में हो डेट ऑफ बर्थ, तो भी कार्डिनल नंबर और रूट नंबर बराबर हो जाते हैं। इस सेंटेंस में किसी को प्रॉब्लम? चलिए आगे चलते हैं। अब आ गया डेस्टिनी नंबर जो मैंने आपको बताया, इसको लाइन पाथ नंबर ही बोलते हैं, लाइफ पाथ नंबर, कि भाई आपकी लाइफ आप किस तरफ जाना चाहते हैं, मतलब आपकी ये जर्नी होती है डेस्टिनी। डेस्टिनी मीन्स कि you want to be like that, और basic will be, basic is you are like that, क्योंकि दूसरों को आप दिखाते हैं, दूसरों के सामने आप अपने आप को पेश करते हैं कैसे, you want to be like that, और जब खुद होते हैं यू आर लाइक दैट। तो यही नंबर है बेसिक और डेस्टिनी में। तो डेस्टिनी को लाइफ पाथ नंबर भी कहते हैं कि बेसिकली जिस तरह से आप अपने आप को परसीव कराते हैं समाज में, सोसाइटी में, वो आपका डेस्टिनी नंबर होता है।
तो आदमी की जो क्वालिटी होती है वो दोनों मिलके बनती हैं, एक रूट नंबर से, एक डेस्टिनी नंबर से, दोनों का मिक्स करके, यानी एक लगन है तो एक चंद्र राशि है, दोनों को मिक्स करके जो क्वालिटी बनती है उससे आप आदमी के बारे में बोलेंगे और आपका 95% सही निकलेगा। किसी भी इंसान के बारे में बोलेंगे आप। वैसे तो बेस रूट नंबर से ही आदमी की बातें सही निकल जाती हैं 80% तो, लेकिन डेस्टिनी नंबर भी अगर शामिल कर लेंगे तो उसमें 95% से ऊपर उस आदमी की क्वालिटी आपको मैच करेंगी। इतना अच्छा रिजल्ट किसी भी astrology में नहीं मिल पाता। वैदिक के अंदर भी हम लोग बहुत ट्राई करते हैं, लेकिन वहां भी हमको 80 टू 85% रिजल्ट ही मिल पाता है, क्योंकि बड़ा अथाह सब्जेक्ट है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। न्यूमरोलॉजी में हमको रिजल्ट मिल सकता है और हम बिल्कुल कह सकते हैं कि इस बंदे के अंदर ये क्वालिटीज होंगी अगर हम उसका बेसिक नंबर और डेस्टिनी नंबर समझ गए। तो ये था उसका डेस्टिनी नंबर कैसे निकालते हैं। इसमें तो आप लोगों को किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, नेम नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको डिटेल में आगे पढ़ाऊंगा कैसे नाम चेंज करते हैं, जहां पे कि आपकी मेनली कमाई होनी है, जहां पे आप लोगों को प्रेडिक्शन दोगे भाई अपना नाम आपको ये नाम आपका है तो इस नाम में ये वाला वर्ड डलवा लो या ये अल्फाबेट लगवा लो तो आपका नाम का ऑरा चेंज हो जाएगा। वो हम आगे पढ़ेंगे उस चीज को, लेकिन ये नेम नंबर भी होता है। तो नेम नंबर के लिए, क्योंकि मान लिया मेरा नाम राकेश है, तो मुझे ये कैसे मालूम चले कि मेरा नाम जो है ये, ये प्रॉपर है या नहीं है? तो इसके लिए मुझे राकेश को नंबर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। I have to convert this into number, क्योंकि नंबर का खेल है सारा। नंबर में कन्वर्ट करना है राकेश को। नंबर में कैसे कन्वर्ट कर सकता हूं जब मुझे मालूम हो कि आर क्या, आर कितना नंबर दिखाता है, ए कितना नंबर दिखाता है, के कितना नंबर दिखाता है, ई कितना नंबर दिखाता है, एस या एच कितना नंबर दिखाता है। अगर आपको ये मालूम चल जाए कि हर अल्फाबेट का नंबर क्या है, देखिए वो ग्रह का नंबर है, कंफ्यूज मत होना। वन नंबर है वो सूर्य का है, टू नंबर है वो चंद्रमा का है, तीन नंबर है वो जुपिटर का है, वो अलग चीज है। इसी प्रकार से अल्फाबेट के नंबर भी होते हैं कि ए का नंबर इतना, बी का इतना, सी का इतना, डी का इतना, ई का कितना, वो आपको रटना पड़ेगा। जैसे बारह राशियां होती थी, आप रटते थे ना कि मेष है, वृषभ है, मिथुन है, कर्क है, ऐसे करके, वो आपको रटना पड़ेगा। थोड़ा सा हिंट मैं आपको उसके अंदर दे दूंगा कि कैसे आप उसको सिंपल वे में अंडरस्टैंड कर सकते हैं, लेकिन आपको याद करना पड़ेगा उसको।
उसके थ्रू आप चेंज कर सकते हैं किसी भी चीज का नाम कि भाई आपको अपने नाम में ये अक्षर और लगवा लीजिए, आपका नाम जो है बड़ा लकी हो जाएगा और आपको जो है सफलता मिलेगी अपने कैरियर में, अपने प्रोफेशन में, अपनी लाइफ या अपने वैवाहिक जीवन में, किसी भी एरिया में सफलता के लिए। ये अल्फाबेट के नंबर है। मैं 26 अल्फाबेट तो मैंने यहाँ पे लिखे नहीं है पूरे, ए से लेकर जेड तक तो, लेकिन नंबर है। J Y A I Q one number, J हो, वाई हो, ए हो, आई हो, क्यू हो, इसका नंबर वन होता है। बी के आर इसका नंबर टू होता है, बी हो, के हो या आर हो आपके नाम में, उसका नंबर होता है to. C L S G इसका नंबर होता है थ्री। डी एम टी, डी हो, एम हो, टी हो, इसका नंबर फोर होता है। एच ई एन एक्स इसका नंबर पांच होता है, एच हो, ई हो, एन हो, एक्स हो। यू वी डब्ल्यू इसका नंबर छह होता है। जेड ओ, जेड हो या ओ हो, इसका नंबर सात है। और पी एफ इसका नंबर आठ है। ये आपको रटना पड़ेगा। मैंने जो रटा जिस तरीके से मैं आपको बता देता हूं, मैं पहले वाले को बोलता हूं, इसको बल्कि ऐसे कर सकते हो आप, जया आईक्यू की जगह ऐसे भी लिख सकते हो उसको। मतलब कहने का यह है कि जय कोई लड़का है, उसका आईक्यू कैसा है, जय आईक्यू पहले याद रख लीजिए कि जय कोई लड़का है उसका आईक्यू कैसा है। ये नंबर आप लिख लीजिए कि जय आईक्यू जो है इसका वन है नंबर। दूसरा आप ध्यान रखिए बी के आर, बी के आर को मैं बोलता हूं बकरा, कि बकरा का नंबर टू है। जब भी बी के आर आए तो टू नंबर बोलिए। Clear C L S G, clear security guard, इसका नंबर तीन है। डीएमटी, डीएमटी के बारे में आप जानते हैं, डीमैट अकाउंट होता है आपका। आप लोगों ने किसी ने शेयर्स खरीदे हों या शेयर्स का काम करते हों तो डीमैट बोलते हैं। तो डीएमटी को मैं फोर काउंट करता हूं, तो ये डीएमटी जहां होता है तो मैं समझ जाता हूं डीमैट की बात हो रही है, तो फोर नंबर। हैंक्स, हैन मुर्गी, मुर्गी से संबंधित कोई सवाल आया उसमें एक्स और लग जाता है बस, तो पांच नंबर देते हैं, H E N X. UBW तो कंटिन्यूअस में होता ही है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये छह नंबर देते हैं। जू, जेड डबल ओ जू, मैं तो जेड डबल ओ को जू बोलते हैं, या जेड ओ को जू बोल लीजिए आप, तो जू का सेवन नंबर है, यानी जेड हो या ओ हो सेवन नंबर है। पीएफ प्रोविडेंट फंड, हम सब नौकरी करते हैं तो प्रोविडेंट फंड तो मिलता ही है, तो प्रोविडेंट फंड का नंबर आठ है। तो इस तरीके से आप नंबर याद कर सकते हैं। अब जैसे हम लोग डिराइव करना चाहते हैं इंदिरा गांधी का नंबर क्या है, तो ये नेम नंबर है, मैं आपको अभी इसको डिराइव करना सिखाता हूं, फिर आगे आप इसको आ, जब डिटेल में जाएंगे इस पे हम नेम नंबर में तब पढ़ेंगे असली में। अभी मैं आपको डिराइव करना सिखा देता हूं नेम नंबर। तपन का नाम है टी ए पी ए एन, और क्या है आगे?
Sir Soni,
Tapan Soni, S O S O N I.
S O N I.
इसका हमें नेम नंबर निकालना है। क्या निकालना है हमको? नेम नंबर, जो मैंने आपको अभी बताया है कि नेम नंबर क्या है। टी का नंबर कितना होगा?
चार।
डीएमटी है ना, चार।
हाँ जी। हाँ।
ए का
One
one.
P, P F आठ,
eight
P आठ। एक और पाँच।
ए का वन।
पाँच।
अच्छा, ये तपन हो गया। सोनी के मैं एस में आओ,
three
clear सिक्योरिटी गार्ड तीन आ गया एस का। ओ का जू seven आ गया।
seven seven
हैंक्स एच ई एन है मुर्गी वाला, वो एन आ गया, पांच आ गया।
और आई जे I Q one हो गया।
One.
ये सोनी का हो गया। चार एक पांच आठ तेरह एक चौदह पांच उन्नीस, तो उन्नीस नंबर तो हुए तपन के, इसको भी सिंगल डिजिट में चेंज मत कीजिए। और सोनी के हुए तीन सात दस पांच पंद्रह और एक सोलह। अब या तो लोग आपको तपन बुलाएंगे, या आपको लोग सोनी बुलाएंगे, या आपको लोग तपन सोनी बुलाएंगे। आपको तपन कैसे बुलाते हैं लोग?
तो तपन से ही बुलाते हैं।
तपन से बुलाते हैं। तो जो मैंने आपको तपन का नंबर कितना आया? उन्नीस।
हम्म, हम्म,
हम्म, जो मैंने आपको चार्ट भेजा था, आपके पास है पीडीएफ वाली प्रिंट निकला हुआ?
हाँ।
उसमें देखो उन्नीस नंबर पे क्या लिखा है, कंपाउंड नंबर जहां दिए हुए हैं, ये कंपाउंड नंबर कहलाते हैं। These are all compound number.
उस पे लिखा हुआ है सन।
Compound number उन्नीस में क्या लिखा हुआ है?
सन लिखा हुआ है, sun, a very very lucky number, people get happiness, success, fame, their plans are fulfilled and they achieve their goals.
Yes, तो अब तुम सोच लो तुम्हारा नाम कितना अच्छा है। तुम्हें अपने नाम में कुछ भी चेंज कराने की आवश्यकता नहीं है। तुम्हें तो इस नाम से लोग बुलाते हैं, वो नाम तुम्हारा वैसे ही बहुत लकी है।
हाँ जी। <coughs>
हैप्पीनेस मिलती है, सक्सेस मिलती है, फेम मिलता है, प्लान उनके फुलफिल्ड होते हैं और अचीव देयर गोल्स ऐसे अचीव होते हैं। अरुण जी आप बताइए अपना number. Arun, A R U N, Arun.
हाँ जी sir. हाँ जी। कुमार शर्मा।
Arun बोलते हैं आपको शर्मा, कुमार शर्मा।
हाँ जी।
आपको लोग क्या बोलते हैं? अरुण बोलते हैं, शर्मा जी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, या अरुण कुमार शर्मा बोलते हैं नाम पूरा?
इस नहीं सर, या तो अरुण शर्मा जी ज्यादातर बोलते हैं।
चलो अरुण का क्या नंबर हुआ बताइए। वन
वन।
हम्म प्लस are कितना हुआ?
Two.
दो,
हम्म,
U seven, U B W,
Six. Six.
U B W six, N
पाँच।
फाइव, पाँच।
पांच, दो
हम्म,
फोर्टीन।
एक तीन छह नौ और पांच चौदह, तो फोर्टीन तो आपका आ गया ये वाला अरुण।
फोर्टीन।
हाँ जी।
शर्मा का देखिए, एस का क्या आता है?
बताइए। C L S G clear security guard तीन,
तीन चार,
एच हेंस बुर्गी वाला, H E N x hence पांच हो गया,
हाँ हाँ जी। ए
A
one
one R
Two four one, two two
two
two
four one
two two R two. Hmm,
plus four plus one,
yes four
कितना हो गया?
सोलह, सोलह।
अच्छा, ये तो हुआ अरुण का और ये हुआ शर्मा का।
हम्म, हाँ जी।
अगर, अगर कोई आपको अरुण शर्मा बुलाता है तो हुआ सोलह प्लस चौदह कितना हो गया? तीस हो गया।
हम्म।
आप ये सोचिए कि आपको लोग मैक्सिमम क्या बुलाते हैं। आप अरुण नाम बुलाते हैं या शर्मा बुलाते हैं या अरुण कुमार या अरुण कुमार शर्मा, या आप अपने हम्म
ज्यादा शर्मा जी ज्यादा बुलाते हैं सर, शर्मा।
शर्मा, शर्मा जी में कितने नंबर हुए थे?
सोलह।
सोलह। सोलह नंबर देखो क्या है जो मैंने आपको
A king, a
sir वो
पीडीएफ भेजा है।
king, a king falling off a tower because of lightning.
मेरे पास।
Hmm,
A king falling off a tower because of lightning. और उसके अगेंस्ट पे लिखा हुआ है सर कि unlucky number, this number indicates problems in the future, warns the person the coming accidents and misfortunes, it denotes a failure because of destiny.
हाँ ठीक है। तो ये नाम, अ, जो है मतलब ये इतना अच्छा नहीं है।
हम्म,
अब आप क्या करेंगे? अब अरुण कुमार यादव तो नाम रखवा ही लेंगे आप, हैं तो शर्मा ही, ब्राह्मण है,
हम्म, हम्म, हाँ जी। हम्म।
तो शर्मा में ही कुछ हेर फेर करना पड़ेगा आपको।
ठीक है सर।
या तो एस के साथ डबल एस कर लीजिए, या ए के साथ डबल ए कर लीजिए, या आर के साथ डबल आर कर लीजिए, ऐसे करके करना पड़ेगा आपको, ठीक है ना।
अच्छा। अच्छा ठीक।
तो वो मैं आपको सिखाऊंगा अभी, अभी मैं आपको जस्ट मैंने एग्जाम्पल दिया है कि नेम नंबर क्या होता है, ठीक है।
हम्म।
तो सब लोग अपना नंबर को चेक कर सकते हैं एक बार, और चेक करके ये देखिए कि ये सब चीजें कैसी आती हैं।
सर जैसे नाम है, ये फोर्टीन नंबर अगर अच्छा है तो इस नाम को प्रेफर कर सकते हैं।
हाँ हाँ, इस नाम को प्रीफर करिए।
ठीक। तो जो आपको शर्मा जी कहते हैं आप उनको बोल दो कि मुझे अरुण बोले।
अरुण का फोर्टीन नाम अच्छा है तो अरुण बहुत बढ़िया है।
अच्छा।
हम्म, क्या वो अगर आपको अरुण बुलाएं तो एक अच्छा वाइब्रेशन आपके सामने होगा और एक अच्छा वाइब्रेशन आपके लिए प्रस्तुत होगा।
हाँ जी।
और वो भी मैं कर दे, हम लोग कर देंगे, क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट्स पे तो अरुण कुमार शर्मा लिखा हुआ है, ठीक है।
हाँ जी।
अच्छा, अरुण का कितना बनाया था हमने? चौदह, फोर्टीन।
फोर्टीन। हाँ जी।
शर्मा कितना बनाया था हमने? सोलह, तीस।
सोलह।
और कुमार कितना हो गया? देखो कुमार करके देखो, कुमार का कोई निकालो, तपन आप निकालो, कुमार का कितना होगा नंबर?
मैं निकाल रहा हूँ सर। दो प्लस छ प्लस चार प्लस एक प्लस तुम्हारा दो, आठ और बारह, तीन, सर पंद्रह आ रहा है।
कुमार का पंद्रह आ रहा है।
हाँ, चौदह पंद्रह सोलह है इनका, ऐसे है।
चौदह पंद्रह सोलह तीनों को जोड़ दो कितना हो गया? चौदह पंद्रह उनतीस से सोलह पैंतालीस, फोर्टी फाइव। अगर इनका अरुण कुमार शर्मा डॉक्यूमेंट्स में नाम है
हाँ जी, डॉक्यूमेंट्स में वरुण कुमार शर्मा है।
तो अरुण कुमार शर्मा है तो पैंतालीस नंबर देखिए क्या है आपका, कैसा है?
सर दस कैप्टर है। This number gives you power and leadership qualities. If such people work with their own mind, can achieve success for sure. Lucky number.
हाँ, तो अरुण कुमार शर्मा आपके लिए लकी नंबर है।
अच्छा।
बोलने में जो ऑरा आपका गड़बड़ कर रहा है वो आपका गड़बड़ कर रहा है शर्मा जी।
हम्म, अच्छा जी।
आपके बिजनेस के लिए, बिजनेस में क्योंकि नाम देना पड़ता है, डॉक्यूमेंट करने पड़ते हैं आपको, और आपकी नौकरी के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं, तो वहां के लिए तो नाम आपका अच्छा है अरुण कुमार शर्मा, लेकिन आपके चारों ओर एक नेगेटिव ऑरा हो जाता है क्योंकि शर्मा जी बोलते हैं लोग आपको, ठीक है?
हाँ हाँ जी, हाँ जी।
तो कोई शर्मा जी बोले तो उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि साहब मुझे अरुण बुलाइए।
ठीक है सर।
हम्म, तो उससे बहुत फर्क पड़ेगा।
वो जी, लेकिन सर वो जी लगाते हैं जैसे, तो उससे कोई फर्क नहीं आएगा?
हाँ हाँ, उसका भी हो जाएगा। जीआई का भी लगा लीजिए, क्या नंबर बैठा?
तो शर्मा जी, शर्मा जी बोलते हैं, शर्मा को, कोई नहीं बोलता मुझे।
हम्म, तो शर्मा का, हाँ शर्मा जी का कितना हुआ?
मैं कंपनी में जाता हूँ।
तो दो और ऐड हो जाएगा इसमें, जे और आई दोनों का वन वन है, तो एटीन।
हम्म, कितना हो गया टोटल? शर्मा कितना था? तीन पांच आठ एक नौ दो ग्यारह चार पंद्रह एक सोलह था ना?
बोला था अठारह हो गया।
अठारह हो गया। अठारह का देखिए, पढ़ो तपन, पढ़ो जरा,
सर क्या कह रहे हो? सॉरी।
अठारह नंबर पढ़ो, अठारह।
अठारह, ओके। अठारह है sir. A shining moon, blood, blood drops falling from it and a dog and a wolf licking them. Also a crab is approaching both.
हम्म, उसके आगे
This number, this number denotes family problems. This people suffer because of their enemies. People earn money by being religiously corrupt. They benefit from social problems and revolts. You should choose this number for any auspicious work.
you should not choose this number for any auspicious work. तो वो वही है कि शर्मा जी का नाम जो है वो नंबर आपका लकी नहीं,
हाँ
ठीक है सर।
ठीक है? तो आप,
अब आप किसी को शर्मा जी मत कहने देना।
हाँ अरुण कहलवाइए आप।
ठीक है सर।
हम्म, तो ये था हमारा नेम नंबर। इसके बारे में तो हम एक क्लास पूरी डिटेल में, हमारी क्लास एक नेम नंबर के ऊपर ही होगी, जिसमें मैं आपको नाम करना सिखाऊंगा, चेंज करना सिखाऊंगा, कैसे चेंज करते हैं, एग्जाम्पल्स लेंगे, सब कुछ लेंगे। यहाँ मैंने आपको सिर्फ हिंट दिया है आज, ठीक है। तो इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा जरा सा भी। एक क्लास इस चीज के ऊपर एक या दो क्लास होंगी नेम नंबर के ऊपर, क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसा है कि इसकी मार्केट में बहुत डिमांड है नेम के ऊपर। तो ये चैप्टर जो है इस पे हमारी दो स्पेशल क्लास होंगी अलग से, जो हम आगे पढ़ेंगे नेम नंबर पे। ये मैंने आपको अभी भेज दिया है एक कंपाउंड नंबर वाला, ये याद रखिए। कंपाउंड नंबर जो है वो नेम नंबर में यूज होता है, जहां पे आपका अरुण का सोलह हो गया, शर्मा का उनतीस हो गया, या कुमार का आपका पंद्रह हो गया, इन तीनों को जोड़ दो तो कंपाउंड नंबर हो गया। इनको सिंगल डिजिट वगैरह में चेंज नहीं करते कंपाउंड नंबर को, और फिर उस कंपाउंड नंबर से आप रिजल्ट देखते हैं क्या है, ठीक है।
ठीक है सर।
तो ये आपका ये हुआ। अब इसके बाद आप आते हैं, किसी का एक नंबर है आप लोगों में से डेट ऑफ बर्थ में जिसका बेसिक नंबर एक आ रहा हो?
सर मेरा है तपन का।
तपन का एक नंबर है,
मेरा भी एक है।
अरुण का भी एक है।
तुम्हारा भी एक है, अरुण का भी एक है। तो एक नंबर वाले, क्योंकि एक नंबर का जो स्वामी होता है वो सूर्य होता है, तो सूर्य की क्वालिटी क्या होती है बताइए आप लोग, थोड़ा थोड़ा हिंट कीजिए।
एग्रेसिव।
एग्रेसिव होते हैं, बिल्कुल। इस स्लाइड को मैं थोड़ा पीछे कर देता हूं।
और
हम्म, एक नंबर सन का है ना हमारा, रूट नंबर एक हमारा सन है,
हाँ जी।
और सर सेल्फ रेस्पेक्ट कुछ।
सेल्फ रेस्पेक्ट। चलिए, और क्या क्वालिटी होगी एक नंबर वाले में?
अनुशासन, अनुशासन सूर्य का।
सूर्य का अनुशासन, डिसिप्लिन्ड होगा, Good.
हम्म।
Sir self confidence high होता है जितना
हम्म, सेल्फ कॉन्फिडेंस हाई होता है, वेरी नाइस,
हम्म सेल्फ कॉन्फिडेंस।
<clears throat>
वेरी नाइस,
और जितना मेरे को पता है सर उसका मतलब सन का ये रहता है कि मतलब they have the power to you know अपनी डेस्टिनी वो चेंज कर सकते हैं जिसका सन होता है।
बिल्कुल ठीक है।
हम्म। बस बेटा होल्ड।
और कोई चीज सोचो, ऐसी चीज समझ में आती हो सन से आपको?
सर मतलब वो एनर्जी देता है, मतलब पावरफुल तो रहता ही है, मतलब because जैसे उसकी किरणें हैं सबके मुंह पे, मतलब यू नो जैसे वो ऑरा रहता है ना, ऑरा, स्ट्रॉन्ग ऑरा, राइट।
पावरफुल रहता है, हाँ, एक तेज रहता है चेहरे पे।
मतलब फेस पे जो एक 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 एनर्जी, एक चमक जैसे होती है सन की, मतलब सर डरते हैं, मतलब जैसे गर्मी है सन की।
यस यस, मतलब उसमें एक लीडरशिप क्वालिटी होती है, तुम कहना ये चाहते हो,
हाँ, लीडरशिप क्वालिटी बहुत स्ट्रांग होती है उसमें।
लीडरशिप क्वालिटी होती है। तो ये आप लोग ही बता रहे हैं, मैं नहीं बता रहा आपको ये।
हाँ।
Very courageous, struggles even in negative circumstances, बहुत करेजियस होते हैं, नेगेटिव सर्कमस्टेंसेस में स्ट्रगल भी करते हैं।
तो मेरा भी एक ही नंबर है, आज तीनों एक ही नंबर वाले बैठे हैं।
अच्छा, तीनों एक नंबर वाले बैठे हैं आप तो, तीनों ही, हाँ, सब करेजियस हैं और स्ट्रगल करते हैं नेगेटिव सर्कमस्टेंस में।
हाँ जी। हम्म।
लीडरशिप क्वालिटी होती है।
आप बता ही नहीं रहे मनीषा जी, चुपचाप बैठे हो फिर आप हैं?
नहीं नहीं, एक्चुअली मैंने ऐड ही नहीं किया था, मैंने कहा चलो अपना
<laughs>
अच्छा।
भी ऐड करके देख लेती हूँ।
अच्छा।
हाँ, तो लीडरशिप क्वालिटी होती है ऐसे लोगों में। अपना जो फ्रेंड्स होते हैं सब होते हैं, उसमें ये लोग डोमिनेट करते हैं, सोसाइटी में डोमिनेट करते हैं, दोस्तों को बहुत आसानी से बना लेते हैं। और इनमें एक खास बात यह भी होती है कि दोस्त जितनी जल्दी बनाते हैं उतनी जल्दी किसी को अजनबी भी कर देते हैं। ये can turn stranger into friends in no time, कि भाई तू कौन है मैं नहीं जानता। फिजिकली स्ट्रांग होते हैं, have the ability to work related to physical strength, loves invention, invention को पसंद करते हैं, स्ट्रेंज एक्टिविटी को करने में इंटरेस्टेड होते हैं, डिफरेंट होते हैं लीग से, लीडरशिप क्वालिटी होती है, इनको पता है कि इन्हें क्या बोलना है। एक नंबर वालों को, एक नंबर वालों को ये मालूम होता है कि मुझको कहीं खड़े होके क्या बोलना है, किसका क्या असर पड़ेगा, दे नो। अगर ये सैलरीड पीपल होते हैं तो they reach top managerial positions, they are very determined for their aims, अपने एम्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ऑब्जेक्टिव के लिए डिसीजन मेकिंग पावर इनकी बहुत अच्छी होती है। सूर्य है तो डिसीजन मेकिंग पावर अच्छी होगी, लीडरशिप क्वालिटी होगी, शरीर पे तेज होगा, जैसे आप लोग बता ही रहे हैं, आप सारी चीजें तो आपने खुद ही बता दी हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस होगा उसके अंदर बहुत। Hates buttering, very straight forward होते हैं, ये क्वालिटी होती है इनके अंदर। और हाई विल पावर होती है, विल पावर बहुत हाई होती है। रिक्वायर अटेंशन, इनको हमेशा अटेंशन चाहिए। मतलब ये ऐसी जाके महफिल में कहीं बैठ जाएं और कोई इनको पूछना रहा हो तो इन्हें बड़ा महसूस होता है, इनको अटेंशन चाहिए। They require attention, high will power होती है। ओन्स रेस्पॉन्सिबिलिटीज, अपनी जिम्मेदारियों को उठाते, समझते हैं। They show path to others, दूसरे लोगों को रास्ता दिखाते हैं। सूर्य है, सूर्य की किरण निकलेगी तो आदमी चलेगा, तो सिंपल सी बात है कि सूर्य दूसरे लोगों को रास्ता दिखा रहा है। Practical, they are very practical. Practical कहूं तो वेरी प्रैक्टिकल, बहुत प्रैक्टिकल होते हैं। Want to be in limelight, हमेशा चाहते हैं कि मैं लाइमलाइट में रहूं।
इनकी ये आदत होती है। And they know what to speak, इन्हें मालूम है इन्हें क्या बोलना है। ये एक बहुत अच्छी खास बात होती है इनके अंदर, एक नंबर वालों में। एक्शन ओरिएंटेड होते हैं एक नंबर वाले, रिस्क टेकर होते हैं, रिस्क ले लेते हैं, ज्यादा घबराते नहीं है रिस्क से, पैसा खर्च करते हैं, नाम होता है इनका, क्योंकि सूर्य की तरह नाम होता है तो फेम इनकी होती है। हिल स्टेशन पे जंगलों में जाना इन्हें बहुत पसंद होता है। Power tends to visit forest और हिल स्टेशन बड़ा पसंद होता है इन्हें जाना। मुझे नहीं मालूम कि तपन को कितना पसंद है या मनीषा को कितना पसंद है, लेकिन इन लोगों को हाँ होना पसंद होता है।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल बिल्कुल सही है। होता है मेरे को पसंद। हाँ हाँ।
हाँ सही है सर, बिल्कुल ये।
हाँ, एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटी इन पे बहुत अच्छी होती है, कॉन्फिडेंट होते हैं बहुत, क्योंकि सेल्फ कॉन्फिडेंट है। लेकिन सूर्य अगर बहुत स्ट्रांग है तो बहुत ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, अगर सूर्य कमजोर है तो जीरो कॉन्फिडेंस हो जाएगा। कमजोर कैसे होता है, बहुत कौन मजबूत कैसे होता है, वो तो आपको आगे मालूम चलेगा। लेकिन सूर्य अगर अच्छा है आपका तो बहुत कॉन्फिडेंट होंगे, डोमिनेटिंग होंगे। ये नंबर वन वालों की ईगोइस्टिक होते हैं थोड़े, इम्यूनिटी इनकी स्ट्रांग होती है लेकिन ईगोइस्टिक होते हैं थोड़ा, मतलब जल्दी इनको बात लग जाती है, शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं। They like to give orders, order लेना नहीं चाहते, ऑर्डर देना चाहते हैं। इसीलिए इनके साथ हमेशा प्रॉपर्टी इशू, रिलेशनशिप इशू रहते हैं थोड़ा बहुत, क्योंकि ये चीजों को अपने हिसाब से करना चाहते हैं। सूर्य है, राजा है, किंग है, लीडरशिप क्वालिटी है, डिसिप्लिन्ड है, गवर्नमेंट सर्विस, वो तो सब चीज आएगी इसके अंदर। अब इन्हें मैनेज कैसे करना है ऐसे लोगों को, कैसे मैनेज करेंगे? तपन बताओ तुम्हें कैसे मैनेज किया जाए।
<laughs>
नहीं अगर भाई तुम बताओगे ना, आपको तुम्हें अपनी वाइफ को बताना पड़ेगा कि मुझे इस तरह से मैनेज करो तो मैं बहुत अच्छा रहूंगा, प्यार से मैनेज करो।
तो मतलब बेसिकली बेसिकली क्या होता है कि सर वो मतलब लाइक I mean प्यार से हो, मतलब थोड़ा सा you know क्या कहते हैं, समझने वाला हो सामने वाला भी, तो मतलब वही रहता है।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि उन्हें जानना पड़ेगा कि इसका नंबर एक है तो ये थोड़ा इगोइस्टिक हो सकता है, थोड़ा शॉर्ट टेम्पर हो सकता है, इसका नंबर एक है तो थोड़ा डिसिप्लिन हो सकता है, इसका नंबर एक है तो ये ऑर्डर देने वाला हो सकता है।
You know हाँ जी।
तो वो अगर ये बात को ध्यान में रख के चले तो बहुत अच्छा रहता है।
हाँ जी।
वो ध्यान में रख के चलेगा, मतलब प्रेम से बातें करेगा तो बिल्कुल परेशानी होगी नहीं। ये लोग बहुत अच्छे होते हैं, कोई डाउट वाली बात ही नहीं है इनके अंदर।
हम्म हम्म।
ठीक है, तो ये है एक नंबर की क्वालिटी।
राइट।
अब आता है दो नंबर। दो नंबर का स्वामी कौन है?
चंद्रमा।
मून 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 आपने बताया था हाँ।
मून। हाँ, मून बताया।
कूल बोल।
तो दो नंबर वाले की क्वालिटी जो होंगी वो मून की तरह होंगी। ठीक है, अब मून की क्वालिटी क्या क्या है? कोई सी एक क्वालिटी आप बताइए मनीषा, फिर एक अरुण जी बताएंगे, एक तपन बताएगा।
बस शांत टाइप के, कूल,
शांत और कूल,
थोड़े चंचल,
चंचल,
मतलब इमोशनल इमोशनल।
इमोशनल।
इमोशनल भी।
और बताइए मून से क्या देखते हैं?
सर एक चलायमान टाइप, जैसे क्या बोलते हैं उसको?
हम्म, हाँ हाँ, चंचल, चंचल हो गया, चलायमान टाइप का हो गया, मतलब माइंड एक जगह स्थिर नहीं रहता, भागता रहता है।
हाँ जी, ऐसे।
हम्म,
सर सेंसिटिव भी होते हैं सर, मूड अच्छा है तो।
सेंसिटिव होते हैं, इमोशनल जैसे बताया, सेंसिटिव होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है आपकी, बिल्कुल ठीक बात है।
हाँ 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 हम्म, हम्म, हम्म।
और चंद्रमा से क्या देख सकते हैं आप?
Caring like a mother.
Oh yes, very nice. तो ये सब चीजें हैं which you can see from moon. जो भी चीज आप मून से देखते हैं, आप बता सकते हैं कि जिसका भी बेसिक नंबर टू है वो ऐसा होगा। अब कैसा है मून की क्वालिटी, क्या क्या है मून की quality? They spend too much on show off, hence get financially strained, this people should save money. ये वन नंबर का है, सॉरी ये टू का नहीं है, ये वन नंबर का ही था। वन नंबर वाले के लिए मैं बताना भूल गया आप लोगों को, ये प्रिकॉशन है वन नंबर वालों के लिए कि वो ये मनी अपनी शो ऑफ पे ज्यादा खर्च कर देते हैं, उनको थोड़ा फाइनेंशियली ध्यान रखना चाहिए अपना कि मनी को सेव करना, और थोड़ा should not be stubborn on the things, मतलब थोड़ा जिद नहीं करनी चाहिए। Should not trust friends blindly, specially regarding finance. एक नंबर वालों के लिए है ये, जिनका सूर्य है, वो ट्रस्ट बहुत जल्दी कर लेते हैं, फाइनेंस के मामले में तो ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। Should not indulge in extra marital affair because of which they can be defamed. ऐसे लोग पकड़े बहुत जल्दी जाते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में, ये छुपा नहीं पाते अपना extra marital affair.
ये इनकी प्रोबेबल डिसीज हैं जो लिखी हुई हैं, ये आप पढ़ लीजिएगा। हार्ट प्रॉब्लम है, हेल्थ चेकअप इन्हें कराते रहना चाहिए अपना। ये इनकी डिसीज हैं जो प्रोबेबल डिसीज हैं। ये इसका पीडीएफ आप लोगों के पास पहुंचा है अभी नहीं पहुंचा है?
सर सर नहीं पहुंचा सर, मेरे पास तो है।
अच्छा, हाँ, नेक्स्ट क्लास में आपके पास इसका पीडीएफ पहुंच जाएगा। जितना मैं आपको पढ़ाऊंगा उसका पीडीएफ आपके पास पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये प्रिकॉशंस हैं जिनका नंबर एक है, जिनका नंबर वन है उनके लिए लकी कलर है yellow, golden yellow range, orange. Lucky gemstone है रूबी। मंत्र है उनके लिए कि डिफिकल्ट टाइम्स में वो गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं, संडे के दिन वो फास्ट कर सकते हैं। फेवरेबल प्रोफेशन उन लोगों के लिए है कि वो गवर्नमेंट जॉब करें, इलेक्ट्रिसिटी रिलेटेड वर्क करें, सर्जन वाला काम करें, साइंस रिलेटेड फील्ड में रहें, एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब में रहें, कॉन्ट्रैक्टर बने, business and gold jewellery trading करें, इस तरह काम करें। ये इनके लिए प्रोफेशन वाले चीजें हैं, फेवरेबल प्रोफेशन। जैसे कि हम लोग ग्रहों पढ़ते हैं, ऐसी इसके अंदर पढ़ना है हम लोग, और इसमें कोई खास बात नहीं। अब आते हैं हम नंबर टू पे। नंबर टू पे किसी ने कहा था, तपन ने कहा शायद कि वेरी इमोशनल, मनीषा ने कहा कि वेरी सॉफ्ट स्पोकन होते हैं, कूल और होते हैं, काम होते हैं। तो इनमें यही खास बात होती है। नंबर दो वाले होते हैं बहुत सॉफ्ट स्पोकन होते हैं, can not say no to anyone. Number दो वाला हमारे बीच में कोई अभी है नहीं शायद, या जिसका बीस डेट हो, जिसकी दो हो, या जिसकी ग्यारह डेट हो, ऐसा कोई हमारे बीच में नहीं है। Shiva, what is your date of birth?
मतलब Destiny destiny number two है, मतलब अगर आप टोटल करो बेसिक नंबर तो वन ही है।
हाँ हाँ, तो टू नंबर जो डेस्टिनी है ना, वो अभी आगे पढ़ेंगे हम लोग। मीन्स आप मार्केट में अपने आप को इस तरह का शो करते हो,
My date of birth is 25 10 67.
या basically this is the characteristic which is perceived by the people about you कि भैया आप कैसे हैं। बेसिकली आप ऐसा बनना चाहते हैं, आप सॉफ्ट स्पोकन होना चाहते हैं, आप चाहते हैं किसी को ना ना करें, आप रोमांटिक भी होना चाहते हैं बाय नेचर, इमेजिनेशन पावर भी आपकी अच्छी होनी चाहिए। लेकिन ये डेस्टिनी आएगा तब हम लोग पढ़ेंगे, अभी नहीं। रूट नंबर वन हो, डेस्टिनी टू हो, तो कैसे लोग होंगे वो हम आगे पढ़ेंगे। अभी अभी आप सिर्फ रूट नंबर के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग कि जिसका रूट नंबर टू है उसमें क्या क्वालिटी है। जिसका रूट नंबर टू हो, दो तारीख जिसकी डेट ऑफ बर्थ हो, जिसकी डेट ऑफ बर्थ ट्वेंटी हो, जिसकी डेट ऑफ बर्थ इलेवन हो, उसका क्या नेचर होती है, ये हम जान रहे हैं। So they are very romantic by nature, have good imagination power. These people are not stable by nature, they can not do a thing for a long time. किसने कहा था? शायद मनीषा ने कहा था कि चलायमान होते हैं, तो एक काम को ये लंबे टाइम तक नहीं कर पाते, जिनका दो डेट होती है। आप कभी भी देखिएगा, मतलब वो अभी करेंगे, करते रहेंगे, फिर थोड़ा बोर हो जाएंगे कि यार ये नहीं ये कर लेते हैं। ये इनके अंदर होता है। Their mental ability is stronger than physical strength. Mental ability बहुत अच्छी होती है उनके फिजिकल स्ट्रेंथ के मुकाबले। क्रिएटिव होते हैं बहुत, नेचर को लव करने वाले होते हैं, love nature. Can make friends easily but true friends are rare. अपने दोस्त बहुत जल्दी बना लेते हैं, लेकिन इनके सच्चे दोस्त जो होते हैं वो बहुत कम होते हैं। Have low self confidence, have low self confidence because of low stability. Confidence थोड़ा उनका लो होता है क्योंकि इमोशनल होते हैं, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस लो होता है। जो आदमी इमोशनल होगा ना तो उसका थोड़ा कॉन्फिडेंस लो होगा। They need a support all the time, hence their works get delayed. इनको एक सपोर्ट चाहिए, एक पैम्परिंग चाहिए हमेशा दो नंबर वालों को। उनको सपोर्ट दोगे, पैम्पर करते रहोगे, एनकरेज करते रहोगे तो वो काम बहुत अच्छा करते हैं, मतलब ट्रिमेंडस वर्क होता है उनका। लेकिन अगर उन्हें कोई सपोर्ट नहीं है तो उस केस में उनका वर्क डिले हो जाता है। Their work can be delayed. Very friendly with the opposite sex. Intuition power is good. मैंने आपको बताया था क्रिएटिव पावर इनके अंदर बहुत होती है, इंट्यूशन पावर इनकी बहुत अच्छी होती है, जिनका दो नंबर होता है। बहुत अच्छी इंट्यूशन पावर होती है इन लोगों की, जिनका दो नंबर होता है। दो नंबर वाले बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं है। हर नंबर की अपनी कुछ अच्छाइयां हैं, कुछ बुराइयां। जैसे हमने वहां पढ़ा था vedicastrology में कि हर लगन की या हर राशि की अपनी कुछ अच्छाई है, कुछ बुराई है, ऐसी इसके अंदर नंबर की भी होती है। तो ये हम नंबर के बारे में पढ़ रहे हैं। दो नंबर वाला बात मानेगा लेकिन करेगा वही जो करना है, ये इनके साथ होता है। आप इनसे बोल दीजिए बारिश हो रही है बाहर, भैया छाता लिए बिना मत जाना, बोला अच्छा मम्मी अच्छा पापा, लेकिन जाएगा अगर उसे बिना छाते के तो बिना छाते के जाएगा।
जिद नहीं, मतलब जो करना है उसे करेगा वही, बात मानेगा। लेकिन जिनका नंबर वन है वो तो कह देंगे कि नहीं नहीं मैं नहीं करूंगा ऐसे, क्योंकि स्टबॉर्न होते हैं वो, थोड़े ढीठ होते हैं। लेकिन टू नंबर वाले ऐसा नहीं करते। टू नंबर वाले कहते हैं हाँ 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 ठीक है ठीक है, क्योंकि भावुक है, इमोशनल है, वो मान जाते हैं बात। काम शुरू करेंगे फिर बीच में रोक लेंगे, क्योंकि चलायमान होते हैं बहुत ज्यादा, मन चंचल होता है, तो एक ही काम में स्थिर नहीं रहते। काम को शुरू करते हैं, रोक लेते हैं। अच्छा, ये थोड़ा इमोशनल भी होते हैं। अब आपका कहीं आप दो दोस्त चले जाएं किसी किसी घर पे, अगर जिसका नंबर दो है डेट ऑफ बर्थ में, उसको आपने एक बार पूछ लिया कि भाई चाय बनवा देंगे आपके लिए, और उसने एक बार, क्योंकि एक बार में तो नॉर्मली लोग कह ही देते हैं कि नहीं नहीं चाय की जरूरत नहीं है, दोबारा अगर उससे नहीं पूछा तो वो बुरा मान जाता है। ये प्रॉब्लम होती है इनके साथ, क्योंकि इमोशनल है, किसी को अपोज नहीं करते। इमेजिनेशन इनका बहुत स्ट्रांग होता है। इमोशनल होने की वजह से प्रोन टू डिप्रेशन है, डिप्रेशन में जल्दी चले जाते हैं। अगर दो नंबर वीक हो जाए किसी का तो डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। सेंटिमेंटल होते हैं, मूड स्विंग बहुत होता है इनका। अब ये कर लेते हैं, अब वो कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, वैसा कर लेते हैं, लेकिन मदरली इंस्टिंक्ट्स हैं, क्योंकि चंद्रमा जो है को मामा का भी कहा गया है, चंदा मामा दूर के, तो मदरली इंस्टिंक्ट्स आती हैं इसके अंदर। गिवर होते हैं ये लोग, किंग मेकर होते हैं, किंग बनाने वाले होते हैं, किंग नहीं होते। नंबर एक वाले किंग होते हैं, ये लोग किंग बनाते हैं, अट्रैक्टिव होते हैं, क्रिएटिव होते हैं। ये दो नंबर की खासियत बात है। ऑलवेज नीड पैम्परिंग, ये मैंने बताया कि इनको हमेशा एनकरेजमेंट चाहिए। रिलेशनशिप प्रॉब्लम इनके बीच में रहती है, इमोशनल बहुत ज्यादा होते हैं तो जरा जरा सी बात का बुरा मान जाते हैं, मजाक का बुरा मान जाते हैं। पीस ऑफ माइंड, शांति थोड़ा बस प्लस माइनस होती रहती है। इनके साथ एक चीज है, इनके ऊपर ब्लेम लग सकता है किसी लड़के पे, किसी लड़के का नंबर अगर दो है किसी फीमेल के बारे में, may be blame in relation to any female. दो नंबर वालों पे ऐसा लग सकता है फीमेल का ब्लेम कि भाई आजकल इसका उससे अफेयर है, आजकल उसका उससे अफेयर है, आजकल उसका उससे अफेयर है। ये दो नंबर वालों के साथ बहुत होता है।
Seems adjusting but do whatever want to do. ये मैंने पीछे बताया आपको कि एडजस्ट करने वाले होते हैं, लगता है ऐसा जैसे एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन करेंगे वही जो करना चाहते हैं। पोएट्री और आर्ट लवर होते हैं, इंट्यूशन बहुत अच्छी होती है उनकी, इमेजिनेशन बहुत अच्छा होता है, सबकॉन्शियस माइंड बहुत अच्छा होता है इनका। लेकिन इनके साथ प्रॉब्लम यह है कि जैसे ये स्ट्रेस होते हैं वैसे इनका स्टोमक डिसऑर्डर हो जाता है। दो नंबर वालों का डिसऑर्डर स्टोमक डिसऑर्डर रहता है क्योंकि ये स्ट्रेस बहुत जल्दी हो जाते हैं, इमोशंस बहुत जल्दी हो जाते हैं। Do not complete anything at a time, एक चीज को एक बार में कंप्लीट नहीं करते, बीच में दूसरी एक्टिविटी को स्टार्ट कर देते हैं। तो इसलिए बहुत जरूरी है गाइडेंस। एंजाइटी प्रोन होते हैं, ये मैंने आपको बताया। तो ये थी दो नंबर की क्वालिटी। आप अपने घर में, अपनी फैमिली में किसी को देखिए जिसका दो नंबर डेट ऑफ बर्थ में आता है, बेसिक नंबर दो आता है, और कोशिश कीजिए मिलाइए कि इस तरह की चीजें आती हैं या नहीं आती हैं। प्रिकॉशन क्या है, क्योंकि ये इमोशनल है तो इन लोगों को बोला गया है कि भैया जब एक काम करो तो उसे पूरा कर लो, अनकम्प्लीट मत छोड़ो। आपके ऊपर कोई बुरा वक्त आए, हार्ड टाइम्स आए, तो घबराओ नहीं, बहुत ज्यादा इमोशनल मत हो जाओ। इमोशनल ज्यादा होने से अपनी मेंटल स्टेबिलिटी को ये खो सकते हैं। इनकी वीक फिजिकल स्ट्रेंथ होती है तो ये डिसीज इनको जल्दी पकड़ती है। इनको समझाना पड़ेगा कि भैया आप स्टोमक रिलेटेड प्रॉब्लम इनको हो जाती है, गैस्ट्रिक इशू हो जाते हैं, कॉन्स्टिपेशन इनको हो जाता है, तो एडवोकेट प्रिकॉशन इनको लेनी पड़ती है। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं जो इनको ध्यान में रखनी है। तो ये बहुत बढ़िया। Should be careful in making friends. ऐसे ही नहीं कि दोस्त बना लिया, फ्रेंड्स तो बनाते हैं लेकिन बहुत रेयर फ्रेंड्स होते हैं इनके, तो ध्यान से फ्रेंड्स बनाना है अपना, ये इनके साथ ध्यान रखने वाली बात। ये लकी कलर्स हैं, light green, white green, dark colours are harmful. ये लकी स्टोन है, ओम सोम सोमाय नमः इनका वैदिक मंत्र है, बीज मंत्र है जो। फेवरेबल प्रोफेशन है, डायरी डेयरी रिलेटेड वर्क है, जर्नलिज्म है, वर्क इन्वॉल्विंग वाटर, जहां भी वाटर इन्वॉल्व है आपका, चाहे इंडियन नेवी हो या जहां भी ओशन से संबंधित चीजों, मर्चेंट नेवी हो, वो सब चीजें चंद्रमा के अंडर में आती हैं। दो नंबर वाले का प्रोफेशन है। जेम्स का रिलेटेड वर्क, आर्किटेक्चर और आर्ट रिलेटेड वर्क, ये सारे इसमें आते हैं। एक नंबर और कर लेते हैं, तीन नंबर।
यहां तक समझ आया सबको? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को कुछ?
सर अगर आपका नेम नंबर, डेस्टिनी नंबर और आपका बेसिक नंबर, राइट,
नहीं है।
हाँ,
ओके, अगर वो तीनों अलग हों फॉर एग्जांपल, तो उस केस में मतलब क्या, मतलब वो मिक्स क्वालिटी होती है या हमें जो आपका बर्थ नंबर है, मतलब डेट एट।
नहीं, नेम नंबर से आपकी आपकी पर्सनैलिटी पे नेम नंबर का कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ। अच्छा।
फर्क पड़ता पड़ता है खाली, मैक्सिमम फर्क पड़ता है आपका बेसिक नंबर का, और थर्टी परसेंट फर्क पड़ता है आपके डेस्टिनी नंबर का।
हम्म हम्म
ठीक है, सेवेंटी परसेंट आप होते हैं अपने बेसिक नंबर की तरह, थर्टी परसेंट आप होते हैं डेस्टिनी नंबर की तरह। वो मैं आपको अभी पढ़ाऊंगा आगे जाके कि जिनका बेसिक नंबर एक है और डेस्टिनी नंबर भी एक है तो वो कैसे होंगे, जिनका बेसिक नंबर एक है डेस्टिनी नंबर दो है तो वो कैसे होंगे। वो नोट्स आपके पास पहुंचेंगे, आप वो पढ़ पाएंगे ठीक से, और आपको लगेगा कि हाँ भाई मैं ऐसा ही हूँ, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म
लेकिन आप समझ लीजिए कि आपकी बेसिक क्वालिटी को ये आपका बता देता है।
हम्म हम्म।
सो मेरा बीच में नेट चला गया था। एक बार एक ये बताइए, जो आपने क्वालिटीज बताई है, जो नंबर आता है वन टू थ्री, जैसे वन सन का, टू मून का, ये बेसिक नंबर से या डेस्टिनी नंबर से, मतलब डेट ऑफ बर्थ ऐड करने के बाद या बेसिक नंबर से है ये क्वालिटीज?
हम्म, बेसिक नंबर से आएंगे।
ठीक।
जो डेट ऑफ बर्थ को ऐड करेंगे ना, आप डेट को ऐड करेंगे, आप सिंगल डिजिट में लाएंगे, तो उससे आपका वो मालूम चलेगा कि आपका लॉर्ड सन है या आपका लॉर्ड चंद्रमा है या आपका लॉर्ड बृहस्पति है, आपका बेसिक नंबर क्या है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ।
क्योंकि हम जो बात कर रहे हैं वो बेसिक नंबर की बात कर रहे हैं।
ठीक है।
और कुछ चीज बताइए। चलो आज तीन नंबर का अपने आप बताओ, तीन नंबर का फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। आप तीन नंबर किसका नंबर बताया मैंने आपको?
जुपिटर।
जुपिटर। तो जिसकी डेट ऑफ बर्थ या जिसका बेसिक नंबर तीन होगा वो कैसा होगा? जुपिटर की तरह। तो वो
नॉलेज होगी उसको बहुत, ज्ञानी।
यस,
एडवाइस देने वाले।
बहुत बढ़िया,
Be like a teacher
they like a teacher, very nice. Tapan तुम भी बोलो कोई चीज।
and a protector.
एंड द प्रोटेक्टर, बिल्कुल ठीक है, okay,
Sir basically like a teacher only, right? और नॉलेजेबल होते हैं वो बहुत ज्यादा।
नॉलेजेबल होते हैं, very nice.
They are very intelligent, you know, education wise, because they actually no see work like a teacher and then और सबको प्रोटेक्ट करके चलते हैं, मतलब वो गलत नहीं होने देते।
hmm, गलत नहीं होने देते, मतलब टीचर होते हैं तो उनकी मॉरल वैल्यूज होती हैं, तो दे हैव मॉरल वैल्यूज बेसिकली, है ना, ये खास बात होती है इनके अंदर।
हाँ जी।
तो तीन नंबर में हम लोग आगे पढ़ेंगे कि इनमें क्या होता है। अभी मैं आपको बहुत छोटा सा बता रहा हूं। These people are very ambitious and courageous, very friendly people. अगर ये अपना कोई नया वेंचर तीन तारीख को, ग्यारह तारीख को, इक्कीस तारीख को या तीस तारीख को, थर्ड को, ट्वेल्थ को, ट्वेंटी फर्स्ट को, थर्टी को स्टार्ट करें तो बहुत अच्छा रहता है। And the day should be Thursday होना चाहिए। और तीन नंबर की क्वालिटी है जो हम लोग पढ़ेंगे अभी आगे नेक्स्ट क्लास में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर तीन, चार, पांच, छह नंबर अगर आप समझ गए तो आप सब कुछ समझ गए। अभी क्या टाइम हुआ? टाइम है हमारे पास, पढ़ लें तीन नंबर।
सर पढ़ा दीजिए।
चलिए तो तीन नंबर देख लेते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं बहुत ये लोग, क्योंकि टीचर होते हैं तो टीचर तो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, वो तुमको घुमा फिरा के नहीं बोलेगा। वो तुम पढ़ाई कर रहे हो तो बोलेगा पढ़ाई कर रहे हो, नहीं पढ़ाई कर रहे हो तो बोलेगा नहीं पढ़ाई कर रहे हो। ये लोग भी नंबर एक वाले की तरह किसी के प्रेशर में नहीं आना चाहते। Do not like to work under any person और pressure. Always wishes to achieve high post. They like people working under them and wish for power and authority. अपने अंदर लोगों को काम कराना चाहते हैं, पावर चाहते हैं, अथॉरिटी चाहते हैं। आपको बताऊं कि यूपी के जो चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, उनका नंबर बेसिक नंबर तीन है। Likes discipline, sometimes can behave like a dictator, hence people turn into their enemies. ये इनके साथ थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि गुरु हैं तो थोड़ा अहंकार तो होता ही है, ज्ञानी है थोड़ा अहंकार तो आएगा ही आएगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, तो थोड़े लोग शत्रु बन जाते हैं इनके। They are independent people, do not like interference and do not like getting obliged by anyone. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए इनका तीन नंबर वाले आदमी को आप किसी तरह से ऑब्लाइज भी नहीं कर पाओगे कि भाई तू, कहते हैं ना कुछ कि उसको कुछ चीज ऑफर कर दो, ब्राइब ऑफर कर दो उसको, नहीं, उसको आप ऑब्लाइज नहीं कर पाओगे इन चीजों से, इसलिए वो ऑब्लाइज नहीं होना चाहते। Can explain their thoughts very nicely, hence can influence people easily. अपने थॉट्स को बहुत नाइसली बताते हैं, इसलिए पीपल जो है उनसे बहुत इजीली इन्फ्लुएंस होते हैं। फाइनेंशियली बहुत लकी होते हैं, but they fail to save money.
टीचर है, गुरु है, उसका मेन मकसद पैसा नहीं है, main objective is not money. मतलब वो फ्यूचर उनका रिगार्डिंग मनी नहीं चलता है, चलाने वाली बात होती है उनके अंदर। They don't to, they don't bother too much about their future regarding money, but if the finance are low they get tensed. ये उनके अंदर थोड़ी सी है, बट फाइनेंस कम हो जाए तो थोड़ा टेंस भी हो जाते हैं। हमारे यहाँ तीन नंबर वाला कोई है, बेसिक नंबर वाला, तीन नंबर वाला? Shiva, what is your basic number?
I'm I'm not sure. I, I missed the first bit, but my birthday is 25 10 67.
So your basic number is seven, twenty five. Twenty five is your date of birth.
Mm-hmm.
तो two plus five, convert it into a single digit. तो two plus five is equal to seven. It means your basic number is seven.
Okay. No.
तो अभी आप रिकॉर्डिंग देखेंगे उसमें आपको मालूम चल जाएगा, but your basic number is seven basically. अभी सेवन का करेक्टरिस्टिक बाद में आएंगी।
Okay. Sometimes I, I got confused with the English timing and the Indian timing, the time difference. That's why I logged in really early, or I, I got a bit late today, sorry.
Uh, you are staying at UK ना?
In UK, yes.
Yes, तो बगैर five hours thirty minutes difference is there. So, uh, if I have given seven thirty P M, it means के seven thirty means two P M UK.
And okay, I, um, I think it will be five and a half hours from next week because the clocks are changing.
हाँ,
So I think it's four and a half now, but next week it'll be five and a half.
five and half, next week से फाइव एंड हाफ हो जाएगा।
So two two o'clock.
यस, तो, uh, what we will do is that जब हम लोग इनविटेशन भेजेंगे तो उसमें Indian time and UK time दोनों डाल देंगे।
Yeah. Thank you.
हम्म, तो आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा।
Mm-hmm.
अच्छा अच्छा, these people likes discipline, discipline देखना चाहते हैं, ये भी एक नंबर की तरह होते हैं, डिसिप्लिन चाहते हैं।
Thank you.
ये, ये चाहते हैं कि उनके लोग अंडर में काम करें and wish for power and authority. ये तो मैंने बताया कि sometimes can behave like a dictator, independent होते हैं, don't like interference, do not like getting obliged by anyone, can explain their thoughts very nicely, hence can influence people easily. ये लोग बहुत बढ़िया काउंसलर हो सकते हैं कि जो भी इनके विचार हैं उनको ये बहुत बढ़िया तरीके से बोल सकते हैं और लोगों को अपना ये इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। दे आर फाइनेंशियली लकी होते हैं, but they fail to save money, और मनी सेव नहीं कर पाते तो वो थोड़ा सा टेंस भी हो जाते हैं।
इनमें एक क्वालिटी होती है, they are easily depressed when expectations are not met. अगर इनकी इच्छाएं पूरी नहीं होती तो जल्दी डिप्रेस भी हो जाते हैं। They take care of social norms and do not look like going against them. Don't like their relatives much. ये देखना आपके किसी रिलेटिव का, आपके किसी घर में किसी का नंबर हो तो ये थोड़ा चेक करना क्वालिटी कि ये है या नहीं है।
सर ये ठीक है थ्री नंबर वाली, अगर इनके अकॉर्डिंग काम नहीं होता डिप्रेस हो जाता है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल,
रिलेटिव है उनका है थ्री नंबर।
हाँ यही चीज होती है। They are benefited from travel, travel से बेनिफिटेड होते हैं। Mostly their friends betray them and are selfish. उनके जो फ्रेंड होते हैं उनसे थोड़ा संभल के रहना चाहिए इन्हें, अक्सर धोखा खा जाते हैं अपने फ्रेंड से ये। Very often they face failure in love but find a partner who is loyal and compassionate. अक्सर चांस होता है कि इनका लव में फेलियर हो जाए, लेकिन जब इनको पार्टनर मिलेगा तो वो बहुत ही लॉयल होगा और कंपैशनेट होगा। They love sleeping and eating good food, likes to stay in a beautiful house. They are mostly found to be a lawyer, professor, lecturer, social worker, share broker और इनटू रिलीजियस एक्टिविटी। स्पिरिचुअल होते हैं, काउंसलर, बहुत अच्छे काउंसलर होते हैं, क्योंकि इनका मैं बताया कि मोरल वैल्यूज वगैरह बहुत अच्छी होती हैं, तो किसी को भी काउंसल करके आपको अच्छी चीजों, अच्छी चीजों के लिए काउंसल करते हैं, बुरी चीजों के लिए नहीं। राहु जब पढ़ेंगे हम लोग चार नंबर वाला, वो भी काउंसलर बहुत अच्छा होता है, लेकिन वो किसी का दिमाग घुमाने के लिए भी होता है। यहाँ पे जो तीन नंबर वाला आदमी है वो हमेशा अच्छी चीजों के लिए दिमाग घुमाएगा। ट्रूथफुल होते हैं, जस्टिस के साथ खड़े होते हैं, इसलिए इनका रिलेशनशिप में प्रॉब्लम होती है, इनकी घर में भी प्रॉब्लम रहती है इन लोगों को, क्योंकि जस्टिस के साथ खड़े रहते हैं हमेशा। हाई मोरल होता है, good in analysis and planning होते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं, फूड लवर होते हैं, बहुत चतुराई होती है, विजडम होती है इनमें, नॉलेज होती है, attachment with parent, strong will power होती है, गुड काउंसलर ये बता दिया आपको, टीचर एडवाइजर बड़े अच्छे होते हैं, गुड डिसीजन मेकर होते हैं ये लोग, स्पिरिचुअल होते हैं, जस्टिस होते हैं, किसी के किसी की लेने देने में नहीं आते। और इनमें एक चीज ये भी होती है कि ये do not accept their mistake, क्योंकि अपने को ये समझते हैं कि मैं जो कह रहा हूँ सही कह रहा हूँ, तो अपनी मिस्टेक्स को एक्सेप्ट नहीं करते आसानी से। ये तीन नंबर वालों में थोड़ी सी पोजीशन रहती है।
तो ये हमारा तीन नंबर का है। क्या प्रिकॉशन इन लोगों को लेनी चाहिए वो तो है ही है कि इनको मनी को स्पेंड टू मच नहीं करना चाहिए, should not spend too much money, अपने लिए फ्यूचर के लिए बचा के रखो। दूसरों की प्रॉस्पेरिटी से जेलस मत हो। They are prone to stomach disorder, skin problem, thyroid related problems इनको हो सकती हैं, जिनका नंबर तीन है। फ्रूट्स खाएं डेली, स्पाइसी फूड को अवॉइड करें। ये कुछ चीजें हैं जो इनको प्रिकॉशन लेनी है। तो ये था हमारा तीन नंबर। अब आप, आपका थोड़ा सा होमवर्क ये है कि आप दो तीन अपने रिलेटिव्स की डेट ऑफ बर्थ नोट कीजिए, अपने घर में अपने लोगों की डेट ऑफ बर्थ वगैरह नोट कीजिए, जो भी फैमिली मेंबर्स हैं, और उनका बेसिक नंबर निकालिए एंड जस्ट सी कि बेसिक नंबर से उनकी ये करेक्टरिस्टिक कैसी आती हैं जो इसमें दी हुई। तो यहाँ तक कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है मेरे ख्याल से।
नहीं।
तो आज हम यहाँ पे खत्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास से हम लोग चार नंबर से स्टार्ट करेंगे और बाकी लोग भी आ जाएंगे। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, इस बार रिकॉर्डिंग थोड़ा लेट पहुंचेगी क्योंकि मैं मॉर्निंग से ही बाहर जा रहा हूँ, आउट ऑफ कंट्री, तो मैं फ्राइडे या सैटरडे वापस आऊंगा और सैटरडे आपके पास ये रिकॉर्डिंग पहुंच जाएगी। रिकॉर्डिंग पहुंच जाएगी और आपके पास तीन नंबर तक जो पीडीएफ है वो आपके पास पहुंच जाएगा, थ्री नंबर तक जो मैंने बताया।
सर वो जो पीछे एक जो एक पीडीएफ पहले इनको भेजी है आपने जिसमें डिटेल बताया अभी नंबर का, वो जैसे मेरे पास नहीं आई है, इनके पास है तपन के उनके, वो भी आएगी
हम्म हम्म
मैं भेज मैं भेज दूंगी आपको, मैं आपको।
क्या इसी में?
और मन, मनीषा जी भेज देंगे आप, उसका प्रिंट निकलवा लीजिएगा, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, थैंक यू।
चलिए हम यहीं पर ही खत्म करते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण,
Okay, bye bye.
बाय।